नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Maths के कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों ये मैथ का पार्ट नंबर 136 है। दोस्तों हम आपके लिए मैथ पार्ट वाइज करा रहे हैं, रीजनिंग पार्ट वाइज करा रहे हैं और पार्ट वाइज में दोस्तों हम उन प्रश्नों को शामिल करते हैं जो सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं, जो एग्जाम ओरिएंटेड प्रश्न होते हैं, जो बार बार आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले आप मैथ और रीजनिंग के दोस्तों सारे पार्टों को जरूर देख लीजिएगा ताकि आपके एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से सारे कवर हो जाए। और दोस्तों इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में हम आपको बहुत ही आसान ट्रिक भी बताएंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहला प्रश्न। देखिएगा दोस्तों पहला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों प्रश्न है। इस टाइप के प्रश्न हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये प्रश्न भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। सिंपल तरीका दोस्तों बता रहा हूं, आप बिना पेन उठाए सॉल्व कर सकते हैं। पहले प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा। प्रश्न ये कह रहा है दोस्तों, एक परीक्षार्थी किसी परीक्षा में 20% अंक प्राप्त करता है और वह 30 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, किंतु यदि वह 32% अंक प्राप्त करता तो न्यूनतम उत्तीर्णांक से 42 अंक अधिक प्राप्त होते। परीक्षा का पूर्णांक ज्ञात कीजिए। दोस्तों पहले मैं आपको प्रश्न समझा देता हूं। पूर्णांक पूछ रहा है यानी टोटल कितने नंबर का परीक्षा था ये पूछ रहा है, ठीक है। जो अधिकतम मार्क होता है ना वो कितने नंबर का था ये पूछ रहा है। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पे क्वेश्चन समझिएगा। एक परीक्षार्थी है दोस्तों 20% अंक प्राप्त करता है और क्या होता है दोस्तों 30 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। अनुत्तीर्ण मतलब फेल हो जाता है जब ये 20% पाता है। लेकिन बाद में क्या कह रहा है, किंतु कह रहा है 32% जब अंक प्राप्त करता है दोस्तों, 32% अंक प्राप्त करता है तो क्या होता है 42 अंक अधिक प्राप्त होते हैं। यानी 32% जब उसे अंक मिलेगा तो जो पासिंग मार्क है, उत्तीर्णांक है ना दोस्तों, उससे क्या होगा 42 अंक अधिक प्राप्त होगा। पूछ रहा है परीक्षा का पूर्णांक ज्ञात कीजिए, यानी 100% की मान कितना है, पूरा 100% जो अंक होगा वो कितना है ये पूछ रहा है। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, एकदम दोनों तरफ क्या करना है बराबर करना है। बराबर करना है कहने का मतलब है 20% अंक, देखिए यहां क्या पाया है दोस्तों 20% अंक पाया है, 30 अंकों से क्या हो रहा है फेल हो रहा है। तो दोनों तरफ हम पास रखेंगे। अगर ये 20% अंक पाता, ठीक है पाया है, और 30 अंक इसे और मिलते, देखिएगा 30 अंकों से फेल हुआ है ना, अगर इसे 30 अंक प्लस होते मिलते तो क्या होता है दोस्तों ये पास हो जाता, पास होता ना। दूसरे बगल क्या कह रहा है दोस्तों, किंतु 32% अंक प्राप्त अंक करता है। देखिएगा क्या होता है, यदि वह 32% दोस्तों अंक प्राप्त करता है तो न्यूनतम उत्तीर्णांक से क्या होता है 42 अंक अधिक होता है। अगर ये 32% पाता और दोस्तों इसे 42 अंक कम मिलता तो क्या होता दोस्तों ये पास होता। इधर भी क्या होता है दोस्तों 42 अंक कम, देखिए 32% पाया है तो इधर क्या हो रहा है 42 अंक अधिक हो रहा है, तो इधर जो अधिक हो रहा है उसको हम क्या करेंगे माइनस कर लेंगे, और जो कम हो रहा है उसको हम प्लस कर लेंगे। यानी दोनों तरफ हम क्या कर लिए दोस्तों बराबर कर लिए। अब देखिए अब सिंपल हो गया। अब आपको परसेंटेज एक तरफ कर लेना है, अंक एक तरफ कर लेना है, पक्षांतर करना तो बताया हूं आपको बेसिक वाले चैनल पे भी ना। देखिए तो देखिए परसेंटेज एक तरफ करेंगे तो देखिए 20% इधर जाएगा तो 32 में से 20 घटेगा तो दोस्तों क्या होगा 12% होगा। 12% बराबर दोस्तों क्या होगा, ये 42 माइनस का है बराबर किधर आएगा तो प्लस में होगा।
तीस और बयालीस जोड़ेंगे तो क्या होगा दोस्तों, बहत्तर होगा। इधर का उधर लिख रहे हैं, थोड़ा सा कंफ्यूज ना होइएगा, समझिएगा, ठीक है। तो बारह परसेंट बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा। पसांतर करना आपको बताया हूं, ठीक है। बारह परसेंट बराबर दोस्तों बहत्तर अंक, तो एक परसेंट बराबर दोस्तों कितना अंक होगा बताइए। बहत्तर को बारह से भाग कर दीजिए, बारह छह बहत्तर, एक परसेंट बराबर छह अंक होगा। और पूछ रहा है दोस्तों परीक्षा का पूर्णांक, यानी कि हंड्रेड परसेंट का मान पूछ रहा है। हंड्रेड परसेंट बराबर क्या होगा, जब एक परसेंट बराबर छह अंक तो हंड्रेड परसेंट बराबर सौ गुणे छह यानी कि छह सौ अंक होगा। यानी परीक्षा का पूर्णांक क्या होगा, छह सौ अंक होगा। छह सौ देखिए किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर डी में है। आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और लास्ट में दोस्तों हम आपसे एक प्रश्न पूछेंगे। प्रश्न टेस्ट के तौर पर रहेगा, होमवर्क के तौर पर रहेगा, जिसका आंसर दोस्तों सभी दोस्तों को कमेंट करके बताना है। इस देखिएगा, और सारे क्वेश्चन दोस्तों इसमें इंपॉर्टेंट लिया हूं, एग्जाम ओरिएंटेड लिया हूं, इसलिए वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन रहा दूसरा। दूसरा क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिना पेन उठाए आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिएगा सिंपल तरीका बताऊंगा, क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन ये कह रहा है दोस्तों, किसी टीम के बारह खिलाड़ियों की औसत आयु पच्चीस वर्ष है, यदि अंपायर को भी शामिल कर लिया जाए तो औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है। अंपायर की औसत आयु होगी, अंपायर की औसत आयु क्या होगी ये पूछ रहे हैं, यानी अंपायर की औसत आयु पूछ रहे हैं। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए, प्रश्न एक बार समझना है। बारह खिलाड़ी हैं दोस्तों, कितने खिलाड़ी हैं, बारह। औसत आयु दोस्तों क्या है, पच्चीस, ठीक है। तो टोटल आयु का योग क्या होगा, बारह गुणे पच्चीस। बारह गुणे पच्चीस करेंगे तो दोस्तों क्या होगा, यहाँ पे गुणा कर लीजिए, पच्चीस दूना पचास का जीरो हासिल पांच, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस पांच तीस, यानी तीन सौ वर्ष होगा। होगा ना, कितना होगा दोस्तों, तीन सौ वर्ष, तीन सौ वर्ष होगा। आयु का योग यहाँ पे निकाल रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। बारह खिलाड़ियों की औसत आयु पच्चीस वर्ष है, यानी एक खिलाड़ी, प्रत्येक खिलाड़ी पच्चीस वर्ष का है, तो बारह खिलाड़ी की औसत आयु यानी टोटल आयु का योग क्या होगा, पच्चीस गुणे बारह या कह लीजिए बारह गुणे पच्चीस। सिंपल है, समझ गए होंगे। चलिए, यानी कि तीन सौ वर्ष कह रहा है यदि अंपायर को भी शामिल कर लिया जाए, बारह खिलाड़ी है, एक अंपायर को शामिल कर लिया जाएगा तो टोटल कितने लोग हो जाएंगे दोस्तों, तेरह हो जाएंगे, तेरह हो जाएंगे। कह रहा है शामिल कर लिया जाए तो औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है, दो वर्ष औसत आयु बढ़ जाती है, पहले पच्चीस से अब दो वर्ष बढ़ जाएगा तो दोस्तों क्या हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। तो टोटल अंपायर सहित खिलाड़ियों का देखिएगा टोटल आयु का योग क्या होगा, सत्ताईस गुणे तेरह यानी तेरह गुणे सत्ताईस, सत्ताईस इक्यासी का एक हासिल होगा दोस्तों आठ, सत्ताईस कम सत्ताईस, सत्ताईस आठ पैंतीस, यानी टोटल आयु का योग क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन सौ इक्यावन साल हो जाएगा। देखिएगा तीन सौ इक्यावन साल हो जाएगा, समझ रहे हैं। कह रहे हैं अंपायर की औसत आयु क्या होगी दोस्तों, इस तेरह तेरह लोगों में से बारह खिलाड़ियों को अगर हम घटा दे, तेरह लो, के लोगों के औसत आयु में से दोस्तों जो है देखिएगा टोटल आयु का योग ही समझ लीजिए, इधर तीन सौ इक्यावन है, इसमें से तीन सौ घटा देंगे तो किसका आयु आएगा बताइए, अंपायर का ही तो आएगा।
बताइए तीन सौ इक्यावन में से दोस्तों क्या करेंगे, 300 घटाएंगे तो क्या होगा दोस्तों, 51 होगा, यानी इक्यावन वर्ष होगा। ये क्या होगा दोस्तों, अंपायर की औसत आयु हो जाएगी इक्यावन वर्ष। यही पूछ भी रहा है। देखिए इक्यावन वर्ष किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर बी में है। आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। और एक चीज बता दूं दोस्तों, आपको क्वेश्चन अच्छे लगते हैं, समझ में आते हैं, तो वीडियो को दोस्तों लाइक भी किया करिए, शेयर भी जरूर किया करिए। और आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, जुड़ जाइए हमसे ताकि आपको डेली सारे वीडियोज की नोटिफिकेशन मिले। दोस्तों हम एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन ही कराते हैं जो बार बार आपकी एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए दोस्तों आप हमसे जरूर जुड़िए। और ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया है तो आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। किसी भी प्रश्न में आपको अगर डाउट भी होता है तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उस टाइप से क्वेश्चन मैं और भी ज्यादा करा दूंगा ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। और मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सारे प्रश्नों को बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों। हम आपको बता दें ये मोस्ट इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में रखा जाने वाला प्रश्न है। ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। सिंपल तरीका बता रहा हूं, ज्यादा कुछ नहीं करना है, पहले आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है। पढ़िएगा पहले क्वेश्चन दोस्तों। क्वेश्चन ये कह रहा है, एक किसी व्यवसाय में चौसठ हजार का निवेश करता है, कुछ महीने के बाद भी अड़तालीस हजार रुपए लेकर व्यवसाय में शामिल हो जाता है। वर्ष के अंत में कुल लाभ उनके, देखिएगा वर्ष के अंत में कुल लाभ उनके बीच दो अनुपात एक के अनुपात में बांटा गया। बी कितने महीने बाद सम्मिलित हुआ था, ये पूछ रहे हैं बी कितने महीने बाद दोस्तों उस व्यवसाय में सम्मिलित हुआ था, ये बताना है। तो मान लेंगे दोस्तों बी एक्स महीने बाद उस व्यवसाय में सम्मिलित हुआ। देखिए अब फिर से समझा रहा हूं कि बी कितने महीने, मान लेंगे एक्स। अब देखिए यहां पे समझा रहा हूं, देखिए लाभ जो होता है ना दोस्तों, टोटल क्या होता है, कितना रुपए लगाया, कितने महीने के लिए लगाया, यानी कि टोटल जो निवेश किया है इनटू मंथ बटा में जो दूसरा निवेश किया है उतना इंटू मंथ बराबर लाभों का अनुपात होता है। तो सिंपल तरीका है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ वर्ष के अंत में लाभ क्या हो रहा है दोस्तों, टू इज टू वन के रेशियो में, यानी बी बाद में आया है दोस्तों और ए जो है वो क्या है, शुरू से लेके लास्ट तक यानी बारह महीने तक लगाए। तो देखिए कितना ए रुपए लगाया है दोस्तों, चौसठ हजार लगाया है, ध्यान दीजिएगा चौसठ हजार लगाया है दोस्तों ए, ठीक है, कितना लगाया, चौसठ हजार। कितने महीने के लिए दोस्तों लगाया है, बारह महीने के लिए लगाया है। बी क्या हो रहा है दोस्तों, ये कुछ समय बाद आया है, कितना रुपए लगाया है दोस्तों, पहले ध्यान दीजिएगा यहाँ पे अड़तालीस हजार, कितना अड़तालीस हजार। और पूछ रहा है दोस्तों कि बी कितने महीने बाद आया, मान लेंगे एक्स महीने बाद सम्मिलित हुआ, तो यानी कि इसे क्या कर लेंगे दोस्तों, अड़तालीस हजार गुने क्या होगा दोस्तों, बारह माइनस एक्स, यानी एक्स महीने बाद आया तो ठीक है, बारह में से एक्स को घटा देंगे, ठीक है। और लाभ का जो अनुपात है वो किस अनुपात में दोस्तों बटा है, टू इज टू वन, यानी कि दो बटा एक के अनुपात में बटा है, ठीक है।
अब इसको कटा लीजिए दोस्तों, x का आपका मान आ जाएगा, यानी कि b कितने महीने बाद सम्मिलित हुआ। देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे जीरो से जीरो देखिए, ऐसे तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए सोलह तिया अड़तालीस, सोलह चौको चौसठ, ठीक है, समझ में आया, यहाँ तक तो क्लियर हो गया। तीन से ये बारह कट जाएगा, तीन चौको बारह, चार गुने चार करेंगे तो क्या होगा सोलह, और पक्षांतर करना है, तिर्यक गुणा, तिर्यक गुणा करना है ऐसे, यहाँ पे पक्षांतर नहीं तिर्यक गुणा करेंगे तो एक से सोलह में गुणा करेंगे तो बराबर किधर क्या होगा सोलह ही होगा, ठीक है, बराबर हो जाएगा। उसके बाद से क्या होगा दोस्तों, इधर क्या है, इधर आपका दो से और इधर बारह माइनस एक्स में गुणा करना है, तो बारह दूना के क्या होगा दोस्तों चौबीस हो जाएगा, और माइनस का दोस्तों क्या होगा दो से जब एक्स में करेंगे तो माइनस टू एक्स हो जाएगा। तो देखिए टू एक्स को बराबर के इधर ला दीजिए, टू एक्स बराबर क्या होगा सोलह को उधर ला दीजिए दोस्तों, कर दीजिए, चौबीस में से सोलह जाएगा तो क्या होगा आठ होगा, तो एक्स बराबर दोस्तों क्या होगा दो उधर चला जाएगा तो दो से आठ कटेगा चार बार में। देखिए एकदम बेसिक से समझा रहा हूं, कमजोर स्टूडेंट होंगे वो भी समझ रहे होंगे, इतना बेसिक से कोई आपको नहीं पढ़ाता होगा मेरे ख्याल से, देखिएगा, क्योंकि पक्षांतर करना आपको, माइनस एक्स करना, प्लस एक्स करना, ये सारी चीजें मैं बताता हूं, ठीक है, और मैं उम्मीद करता हूं आप समझ भी रहे होंगे। तो एक्स बराबर दोस्तों क्या आया, एक्स बराबर आ गया दोस्तों चार वर्ष, यानी कि बी चार वर्ष नहीं सॉरी चार महीने, बी कितने महीने बाद सम्मिलित हुआ दोस्तों, सम्मिलित हुआ चार महीने बाद सम्मिलित हुआ। तो देखिए चार महीना किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर ए में है, आपका ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और एक चीज और बता दूं दोस्तों, अगर आप मैथ में कमजोर छात्र हैं तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि सेकंड वाले चैनल Exam Finisher पे दोस्तों मैं मैथ बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूँ और Chapter Wise पढ़ा रहा हूँ। Exam Finisher का लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ दोस्तों, आप यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं Exam Finisher दोस्तों, और उस चैनल पे जाइएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, ताकि वहां पे मैं जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियो दूं उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले। तो उस चैनल से दोस्तों आप जरूर जुड़िए। चलिए अगला हम क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। सिंपल तरीका बताऊंगा, एक लाइन में सॉल्व हो जाएगा। प्रश्न को एक बार ध्यान से पढ़िएगा दोस्तों। प्रश्न ये कह रहा है, एक वस्तु को 640 रुपए में बेचने पर बेचने पर विक्रेता को 20% की हानि होती है। यदि उसी वस्तु पर विक्रेता 25% का लाभ प्राप्त करना चाहे तो उसे कितने रुपए में वस्तु को बेचना होगा। देखिए ज्यादा कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है, एक लाइन में सॉल्व होगा। प्रश्न ये कह रहा है 640 रुपए में बेचता है तो क्या हो रहा है दोस्तों, 20% की हानि हो रही है, और कह रहा है 25% का लाभ लेने के लिए उस वस्तु को कितना रुपए में बेचना चाहिए। ठीक है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। देखिए 20% हानि का मतलब दोस्तों 80%, 80% में बेच रहा है, बोल रहा है कि दोस्तों इसे क्या लाभ लेना है, कितने का? 25 परसेंट का, यानी कि 125 परसेंट का मूल्य क्या होगा ये पूछ रहा है। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, 80 परसेंट बराबर दोस्तों 640, यहाँ पे लिख भी दे रहा हूं, देखिए 80 परसेंट बराबर दोस्तों क्या है, 640 रुपए है। पूछ क्या रहा है 125 परसेंट, तो 125 परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा बताइए, 640 बटा का क्या होगा 80 गुने क्या होगा 125, जो पूछ रहा है। तो देखिए 80 से ये कट जाएगा, आठ ही टाइम चौसठ, आठ बार में कट जाएगा, और 125 गुने 8 क्या होता है दोस्तों, 125 गुने 8 मतलब 1000 होता है, गुना करके भी देख सकते हैं। 125 चौको क्या होता है, 125 चौको 500 होता है ना, तो 500 500 क्या होगा 1000 होगा, गुना कर लीजिए, शॉर्ट ट्रिक थोड़ा सा दिमाग में रखिए, ठीक है। 125 गुने 8 करेंगे तो क्या होगा 1000 होगा। तो यानी कि 25% लाभ लेने के लिए उस वस्तु को कितने रुपए में बेचना चाहिए दोस्तों, एक हजार रुपए में। देखिए एक हजार रुपए किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में है। आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, होमवर्क का क्वेश्चन है, टेस्ट का क्वेश्चन है। दोस्तों ये आज का प्रश्न है, इसका आंसर सभी दोस्तों को कमेंट करके बताना है। इसका सही आंसर क्या होगा, जिन दोस्तों को नहीं पता है वो क्या करेंगे, मैथ का पार्ट नंबर 135 देख लेंगे। पार्ट नंबर 135 के क्वेश्चन नंबर चौथा है। पार्ट नंबर 135 में दोस्तों इसको फुल डिटेल में मैं समझाऊं इस टाइप के प्रश्नों को कैसे बिना पेन उठाए सेकंडों में सॉल्व किया जाता है। पार्ट नंबर 135 आपको मिलेगा कहाँ से दोस्तों, इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे देखिए, इसका लिंक दोस्तों मैं यहाँ पे पार्ट नंबर 135 का यहाँ ऊपर दे दिया दोस्तों, यहाँ पे आप क्लिक करके आई बटन पे डायरेक्ट पार्ट नंबर 135 देख सकते हैं। एक चीज और बता दूं दोस्तों, जो नए स्टूडेंट हैं उनके लिए बता दूं दोस्तों, ये Pancham Publisher की बुक है, आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप दोस्तों रेलवे की एग्जाम देंगे, एसएससी की एग्जाम देंगे या अदर आप दोस्तों कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। दोस्तों इस E-Book को आप लेंगे कहां से, इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, उस लिंक पर क्लिक करके इस E-Book को आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या भी होती है दोस्तों, ये Pancham Publisher का कस्टमर केयर नंबर है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। इस E-Book को दोस्तों मैं खुद देखा हूं, उसमें जो प्रश्न दिए गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट दिए गए हैं, जो बार बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले इस E-Book को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा। और ये वीडियो दोस्तों आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए और जुड़ जाइए हमसे ताकि आपको डेली सारे वीडियोज की नोटिफिकेशन मिले। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।